लेकिन मैं अपना वृत बिल्कुल भी नहीं तोड़ूंगे तुम्हारा मोड रहता ही कब है मुझे एक बार भी नहीं लगा कि मैं पीजी में रह रही है आप तोनों का पिछले जनम का प्यार कितना सच्चा था अपनी पिछले जनम की पत्नी से मिले तुमने अपने लिए प्रेट नहीं लगाई नहीं, ये एक हफता मैंने वृत रखा इस एक हफते नहीं मैं कुछ खाऊंगी और नहीं फालाहार लोंगी सिर्फ पानी ही भींगी बहीं, ये वृत किस खुशी में रख लिया? आपकी तरक्की की खुशी में ताकि जल्दी से आपका कोई बड़ा प्रमोशन हो जाए लेकिन एक हफता तो बहुत होता है एक हफता तुम कुछ खाऊगी नहीं तो कमजोर हो जाऊगी और शायद तुम भूल रही हो कि तुम्हें इस घर में दिन में अकेले रहना होता है तुम्हें कुछ हो गया तो आपके लिए अगर मेरी जान भी चले जाए ना तो भी मैं खुश रहूँगी प्यार इंदरानी किस मिट्टी की बनी हो तुम और कहां से लाती हो इतनी शक्ती इसे सच्चा प्यार कहते हैं सच्चे प्यार के आगे ना भगवान भी चुप जाते हैं लेकिन इस तरह का प्यार आज के जमाने में कौन करता है देखो ये प्यार व्यारना सब पागलपन है तुम जिद शोड़ो और अपनी प्लेट लगाओ बस पागलपन ही सही लेकिन मैं अपना व्रत बिल्कुल भी नहीं तोड़ूंगी आपको पता है ना कि मैं आपकी एक भी नहीं सुनूंगी इस मामले में फिर क्यों जिद करते हैं आप खाना खाये प्लेक्स फीक अच्छा अच्छा तो बिल्कुल भी नहीं इस एक हफते आप मुझे हाथ भी नहीं लगाएंगे सब कुछ वर्जित है और मैं अलग कमरे में रोंगी इस एक हफते यार एक हफता बिना प्यार किये मैं कैसे रह पाऊंगा ये एक हफता इतनी जल्दी गुजर जाएंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा चलो यार जैसे दैसे हफता भी निकल गया आओ अरे पास तो आओ देखो हज मेरा मूड नहीं है तुम्हारा मूड रहता ही कब है हर बार तो मुझे ही तुम्हारा मूड बनाना पड़ता है देखो आज मेरा मूड नहीं है यार लेकिन कोई तो वज़ा होगी ना ऐसी बिना बात का तुम्हारा मूड नहीं है बात तो है ना और आपको अच्छे से पताए कि क्या बात है जब जिंदगी में कुछ अच्छा नहीं चल रहा होता है ना तब प्यार मुभबत करने का मन नहीं करता है यार तुम दुबारा चालू मत हो जाना प्लीज तरक्की नहीं और यह नहीं और उरा वो नहीं औरा है वो गड सेग क्यों ना चालूओ, आपके साथ वाले सब आगे के तरक्की करें, और आप है कि अभी तक उसी पोस्ट पर है, किसीने गाड़ी ले लिया, किसीने बड़ा बंगला ले लिया, और आप, आप तो भही के भही पर है, जार तुम क्यों दूसरों की और देखा देखी करते रहती हो मेरी सरकारी नौकरी है, जो औरों के पास नहीं होती है, लाइफ टाइम की गरेंटी है मेरे पास, और शायद तुम भूल रही हो, कि तुम्हारे घरवाले ने यही देख करके तुम से मेरी शादी करवाई थी, अगर तुम्हें इनी सब चीजों से प्यार है, तो क्यों अच्छा, मैं काम करता हूँ, मेरे पास एक आइडिया है, हम लोग ना एक पीजी रख लेते हैं, इससे क्या होगा, कि हमारी आमदनी भी हो जाएगी, और तुम्हें कमपनी भी मिल जाएगी, पीजी आप कैसी बात कर रहे है, मैं घर में अकेली रहती हूँ, उसमें आप प जागा रहेगा, यह तो बहुत सही बात बोली आपने, बहुत सही आइडिया है, ठीक है, तो फिर मैं आजसी काम शुरू कर देता हूँ, ठीक है, जी मैंने एक प्रेंट के शोशल चैट ग्रूप में आपका पीजी वाला एड देखा था, वहीं से मुझे आपका नमबर मिल तुम लखनव से तो नहीं लगती हूँ, ठीक पहचाना आप में, वैसे तो मैं इंदॉर से हूँ, अच्छा, तो फिर यहां क्या करने आई हूँ, पढ़ाई या फिर जॉब, पढ़ाई तो मेरी कंप्लीट हो गई है, यहां मैं जॉब के सिलसिले में आई हूँ थी, अच् अच्छल वाला महाँ लगता है, तेखो, यहां पर हम हस्बंड वाइफ रहते हैं, तो तुम यहां पर अपने दोस्तों को नहीं बुला सकती हो, तुम्हें अपना कमरा खुदी साफ करना होगा और रात में नौ बजे से पहले तुम्हें घर आना होगा, अगर यह सब शर्त मैं अपना सामान लेकर आती हूँ, ठीक है, यह है मेरे पती गौतम सेंग, गौतम यह है दिव्या है, यह पीड़ियोडी में ही है, इसका ओफिस आपके ओफिस के एकदम पास में है, अहां मुझे भी लग रहा है कि मैन इनको कहीं देखा है, हां आते जाते नजर पढ़ हां, जो हिंदराणिये, मेरा हो गया, हां, आपके बदी बहुत ही शर्मीले, हां, वो मुझे छोड़कर बाकी सारी लड़कियों से शर्माते है, आप बहुत लग्यों, कि आपको ऐसे पती मिले. हाँ, वो तो है. क्या हुआ, अदिपया? तुम उदास के हो गई? चे मैने ज़े मैं घर नहीं गई. हॉस्टल में रह रही थी. आप लोगों को देखकर परिवार की याद आ गई. कोई बात नहीं, तुम हमें अपना परिवारी समझे, हुझे अपनी बड़ी दीदी समझे. मैं आपको दीदी बोल सकती हूँ? हाँ, बिल्कुल. तुम ये समझे कि तुम अपने दीदी जीजा जी के घर पर रह रहे हूँ. हाँ, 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 तुम रहने दो में ले चाऊँगी. अभी तो आपने बोला कि आप लोगों को अपना परिवार समझे, तो वो ही तो कर जीए हूँ. अच्छा, ठीक है. सच में दिवया, इस एक हफ्टे में तुमारे साथ इतना हसी हूँ, जितना मैं साल भर में भी नहीं हसी. अब तो सच में तुम मुझे अपनी छोटी बैन जैसी लगने लगी हो. दीदी तो आप भी तुम में अपनी बड़ी बैन जैसी रख रही है. इस एक हफ्ते में मुझे एक बार भी नहीं लगा कि मैं पीजी में रह रही हूँ पर मैं आपसे एक बात पूछो, बुरा तो नहीं मानोगे आप पुछो, पुछो, मैं क्यों मानूगी बुरा कही बार मैंने देखा है, आप उदास रहती हो कभी अकेले बैठी रहती हो, अगर कोई भी प्रॉब्लम है, आप मुझे बता सकती हो, मुझे से शेयर कर सकती हो अब तुम से क्या चुपाना दिव्या, हमारी शादी को छे साल हो गए, लेकिन इनकी लाइफ में तरक्की हो ही नहीं पा रही है यह बहुत सीध है, और तुनिया के तौर तरीके इन्हें आते ही नहीं, मैं गौतम सिर बहुत प्यार करती हूँ और मैं इन्हें आगे बढ़ते हुए देखना चाहती हूँ यह बहुत मैनत करते हैं लेकिन फिर भी लोग आगे बढ़ जाते हैं और यह वही के भही रह जाते हैं कभी-कभी तो सोचती हूँ कि भी मैं इनके लिए अनलखी तो नहीं अरे नहीं नहीं दीदी आप तो कितनी अच्छी हो और अच्छे लोग किसी के लिए अनलखी कैसे हो सकते हूँ आपको पता है दीदी कभी-कभी हमारे इस जनम का समस्या का हल पिछले जनम से जुड़ा होता है पिछले जनम? मैं समझी नहीं दीदी, आपको पता है, हम सबका सवाव हमारे पिछले जनम के संसकारों से बनता है हमारी लाइफ में जो भी चीजे होती है, अच्छी बुरी वो हमारे पिछले जनमों से जुड़ी होती है तो कई बार हमारे समस्याओं को समाधान भी पिछले जनम के रास खुलने पड़ी ही पता चलता है लेकिन पिछले जनम में क्या था, क्या नहीं, ये कोई कैसे जान सकता है हाँ, हाँ, दीदी बिलकुल हो सकता है और लगनों में तो कई ऐसे थेरेपिस्ट हैं जो ऐसा करते है अच्छा सुनो ना एक पर बात करके देख लेते हैं ना दिव्या भी कह रही थी यार इंदराणी मैं इन बेकार की बाते हुम अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूं और यह बात तुम्हे ने बताई ना उसे आये हफते दस दिन भी नहीं हुआ है और वो जो कहते है तुम उसकी बात लेती हो वो तुम्हारे मन में जो भूसा भरती है वो तुम मेरे पास लेकर आजाती हो तुम ना हमेशा ऐसे ही करते हो जब भी मैं तुम्हारे पास में कोई भी बात लेकर आती हुना तुम फट से मना कर देते हो मैं तुम्हारे बारे में सोच सोच के पागल हुरी हूं और तुम्हें मेरी कोई पड़ी ही नहीं है अच्छा ठीक है बाबा यह भी कर लेंगे, ओके, तुम बातों बातों पर रोया मत करो यार बस, ठीक है, अच्छा ठीक है, मैं अब भी दिव्या को बोलके आपकी पास लाइप रिग्रेशन का सेशन बुक करने को बोलती हूँ, अरे, अरे इस वक्त, ताइम तो देख लो, इसमें कोई रिस्क तो नह की स्टड़ी का हिस्सा है, मैं खोद ये सर्टिफाइट कोर्स बाहर से ही करके आएगा, मैं आपको पूरा अश्वासन देती हूँ, इसमें डड़ने जैसी कोई भी बात हूँ, ओके, रिग्रेशन में पास लाइप के बारे में जो कुछ भी हमें पता चलेगा, वो सिफ आपके और मेरे बीच में ही रहेगा, और मैं आपको भी यही सलहा दूँगी, कि ये बात जो पास लाइप के रिग्रेशन में आप जो भी देखेंगे, उस सिफ आप अपने कप रखेंगे, ठीक है, फिर मैं तैयार, ठीक है तो फिर जब तक रिग्रेशन सेशन चलता है, त अब आप सबसे पहले अपनी आखें बन करो, अब मन ही मन, दस से लेके जीरो तक उल्टी गिंती करो, अब अपना ध्यान सिर्फ मेरी आवास पर केंड़ित करो, और जो भी मैं इंस्ट्रक्शन्स देती जाओं, उन्हें फॉलो गरो, टैन, नाइन, एट, सेवन, सिक्स, पाइल, पोर, थ्री, टू, वान, अब एक सीड़ी की कल्पना करो, और उससे नीचे उतरो, क्वार्णी झाओं, इंस्ट्ड़ो अपना भुपना इंस्ट्यों से और जाओं, इंस्ट्रक्शन्स देभाता करो, भी मैं इंस्ट्रक्शन्स अब तुम अपनी आखे खोल सकते अब तुम अपनी आखे खोल सकते अब तुम ने देखा है तो ऐसा ही हो है लेकिन अगर मेरी वाइफ को पता चल गया तो इसलिए तो मैंने उन्हें पहले ही भार भेज दिया था क्योंकि रिग्रेशन में कुछ भी सच सामने आ सकता है ऐसा सच जिसे सुनने के लिए हम तियार ही ना हूँ और मेरी आपको यही सला रहेगी कि आप अपनी वाइब को कुछ भी ना बता है मैं कितनी देर से आप से पूछी हूँ कि आपने पिछले जरम में क्या देता है लेकिन आप है कि इन्दरानी बात को समझा करो शीवानी जी ने किसी को भी कुछ भी बताने के लिए मना किया है आपको मेरी कसम है आप बताईए ने क्या बात है चलो ठीक है अगर मैं तुम्हें बता भी दूँ तो तुम विश्वास कैसे करोगी और ना जाने तुम रियाक्ट कैसे करोगी अरे ऐसा कुछ भी नहीं होगा, आप बताईए तो सही मैंने पिछले जनम में ये देखा कि दिव्या मेरी पत्नी थी और हम दोनों बहुत ही करीब परिवार से थे और वो बिमार हो जाती है, इलाज नहीं होने की वज़े से वो मर जाती है और उसे याद करते कुछ दिन में मैं भी मर जाता हूँ शिवानी जी ने ये कहा है कि इसी कारण से मैं इस जीवन में संपन नहीं हो पा रहा हूँ और मेरी भीदरी मन को भी यही लगता है कि मैं संपन सिर्फ और सिर्फ दिव्या के साथ ही हो सकता हूँ लेकिन शिवानी जी ने कोई उपाय तो बताया होगा ना? बताया तो है लेकिन वो पॉसिबल नहीं है अरे ऐसे कैसे नहीं हो सकता है पॉसिबल अब बताईए तो सही कि क्या उपाया? शीवानी जी ने कहा है कि अगर मैं दिव्या से शादी कर लेता हूं तो इस जनम में संपन हो सकता हूं लेकिन देखो ये नहीं हो सकता है और तुम दिव्या से कुछ भी नहीं कहोगी पता नहीं वो क्या सोचेगी हमारे बारे में आप दोनों का पिछले जनम का पैयार कितना सच्चा था कि उसके मरने के बाद आप भी मर गए और शायद इसलिए दिव्या इस जनम में आपकी सिर्दिगी में आई है ताकि उससे शादी करके आपकी तरक्की हो जाए और शायद इस लिए इस जनम में आपकी तरक्की रुकी हुई थी यार इंदरानी ये तुम कैसी बाते कर रहे हो क्या सोचेगी दिव्या हमारे बारे में कुछ नहीं सोचेगी ये आइडिया तो उसी का था कि हम पिछले जनम में जाकर जाने की इस समस्या का निवारण क्या है और ये बात वो समझ जाएगी ठीक है जो भी है तुम अपने हिसाब से देख लेना क्योंकि मेरे से तो ये सब नहीं होगा ठीक है ठीक है ऐसा कैसे हो सकता है आप मजाग कर रहे हो ना दीदी मैं इतने गंभीर मोड पर मजा क्यों करूंगी दिव्या लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है दीदी इंदरानी अपनी पिछले जनम की पत्नी से मिली ये आप क्या कर रहे हैं दीदी आप अपने पती का हाथ मेरे हाथ में दे रहे हैं तुम नहीं कहा था ना पिछले जनम का राज जानने के लिए अज जब उससे सच बाहर आ गया है तो फिर तुम पीछे क्यों हट रहे हूँ आप इतनी भी स्वार्थे ने कि दो प्यार करने वालों से फिर्शा करूं लेकिन ऐसा नहीं हो सकता है दीदी मैंने गौतम जी को कभी उस नजर से नहीं देखा नहीं दीदी ये नहीं हो सकता है जाने दोइंडराने अगर उसे यकीन नहीं हो रहा है तो छोड़ दो हमें जबरदस्ती नहीं करनी चाहिए आप चिंता मत कीजिए अभी अभी पता चला है ना इसलिए थोड़ा अजीब लग रहा है तेखना मैं उसे मना लोगी आप उसकी चिंता मुझ पर छोड़ दीजे अच्छा तुमें गौतम को देख की कैसा लगता है क्या तुम्हें कुछ भी याद नहीं आता पिछले जनम का प्लीज दीदी मुझे इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करने मुझे अजीब लगता है मैं आपको दीदी बोलती हो और आप इस लिहाज से तो वो तुमारे जीजा जी हुए और तुम उसकी साली और साली तो आदी घर वाली होती है ना दीदी आप किस मिट्टी की बनी हो आप अपने ही पती को किसी और अरत से जोड रही हो मैं कौन होती हूँ जोडने वाली जुड़े तो तुम दोनों पता नी कितने जनमों से देखो ना गौतम ने तो मुझे अपने पिछले जनम के सेशन में तो देखा ही ने दिखी तो तुम हो उसे पर तो बस इतना चाहती हूँ कि दो प्यार करने वाले मिल जाए मेरी मानो तो तुम भी गौतम से शादी के लिए हां बोल दो और इसमें मुझे कोई आपत्ती नहीं है पर मुझे आपत्ती है मुझे नहीं करनी शादी अच्छा एक काम तो कर सकती हो तुम भी अपना एक पास लाइफ का रिग्रीशन करवा लो अगर उसमें तुमें तुमें पिछले जनम का कुछ भी नहीं दिखा गौतम से जुड़ा तो इस विशह पे मैं भी आगे से कोई बात नहीं करूँगी प्लीज चीक एदीदी जैसा आपके अब आप अपनी आखे खोल सकती यह लोग पानी पीव ऐसा मिला है कि लोग पहली बार हुआ है कि दो लोग अपनी पास लैप के बारे में जानने आए और दोनों के ही तार आपस में जुड़े हुए थे पर ऐसा भी तो हो सकते है कि मैंने जो सुना शाहिद मैं बही देख रही हूँ नहीं ऐसा इस थरवे में संभव नहीं है जो भी तुमने देखा वो तुम्हारे साथ सच में पिछले जनम में घटित हुआ था तब ही वो तुम देख पाई और मेरी तुमसे एक ही सला रहेगी कि चाहें कुछ भी हो जाया गौतम जी को या उनकी वाइब को इस बारे में मत पता चलने देना परना उनकी शादी शुदा जिंदगी में प्रॉब्लम आ जाएगी पर जाएगी बताओ ना दिवया तुमने क्या देख अपने पिछले जनम में? कुछ खास नहीं, बताने लाएग ऐसा कुछ इपी मुझी नहीं देखो दिवया, तुम अपनी दीदी से जूट पोरी है मुझे अच्छे से पता है, तुमने जरूर पिछले जनम में कुछ देखा है और तुम अबम पुछ से नजडे चुरारी हो शिवान. ने मना किया एए और मुझे आप दोनुसे कुछ भी बताने के लिए अरे शिवानी जी ने तो गौतम को भी मना किया था बताने को लेकिन फिर भी गौतम ने बताया ना कुछ गलत नहीं हुआ ना देखो, हम समझदार लोग हैं हम समझेंगे, तुम बता सकती हो आप समझ नहीं रही है दीदी मैंनी चाहती कि मेरे वज़े से आप दोर्मी की शादी शुदा जिन्दीकी में कोई भी समस्या हो तुम उसकी चिंता मत करो वो, हाप देख लेंगे देखो दिव्या जब मैंने इंदरानी को ये बताया कि मैंने तुम्हें देखाया अपने पिछने जनम में अपनी पतनी के रूप में तब कोई समस्या खड़ी नहीं हुई तो उससे बड़ी समस्या और क्या हो सकती है तुम प्लीज बताओ क्या देखा तुमने मैंने भी यही देखा कि पिछरे जनम में हम दोनों पती-पतनी थे पर वो 300 साल पहले की बात थी एक साल अकाल पड़ा और हम दोनों की मौत हो गई आप दोनों किसी भी जनम में खुश नहीं थी इसलिए गॉतम इस जनम में भी खुश नहीं है मिलती तकलीफ जेलरे वो इस जनम में भी लेकिन वो तो पहली की बाते दी थी इस जनम से उसका क्या लेना देना और इस जनम में मुझे गौतम जी से पती वाली कोई भी फीलिंग नहीं आती देखिये आपकी बात मानकर एक बार मैं चली गई और प्लीज अब हम इस टॉपिक को यही कत्म करते है नहीं क्या हूँ आपको आप ठीक तो मैंने एक बहुत ड्रावना सपना देखा मैंने देखा की खेलो गर्मा गरम दूथ आपको इसकी बहुत सवर्द पड़ेगे थेंक यू दर्वाज़ खोलो करें दूद के बहुत दूद मत पीना इन अभी किचन में देखा की दूद के बड़तन में मरी होई छिपकली थी ऐसा अपतान सपना कैसे देख सकता हूं मैं हाँ जब दोन्हों इतने जन्मों तो पिछले जनम का डर अभी भी आपके अंदर है, और इसका एक ही उपाय है, कि आप दोनों शादी कर लो, मैं तो कबसे ये सच्मान चुकी हूँ लेकिन, दिव्या ये बात मानेगी क्या? पहले आप नहीं मान रहे थे, और अब दिव्या नहीं मान रही है, लेकिन आप उसके चिंता मत कीजे, मैं उसे मना कर रहूं की, मेरे पास एक तरकीब है दीदी, ऐसी क्या बात है? जो आप आप नहीं कर सकते और मुझे यहां लाई है अरी, पहले तुम बैठो तो सही, बताती हो यह वो क्या गया आपको? आपकी मीवी यहां खड़िया और आप मुझे टश कर दे? वो एक्चुली इद्रानी नहीं मुझे ऐसा करने को कहा था लेकिन क्यो दीदी? देखो दिवया, अगर तुम गौतम के साथ शारिरिक संबंद बनाओगी तो तुमें गौतम में बो पती नजर आएगा जिसके साथ तुम जन्मों से साथ रह रही हो और तब तुमें शायद गौतम से शादी कनने में कोई भी हिचके चाटनी होगी तेखो, मेरी बात मानो, आज यह हो क्या गया अब दुनों को? आप पिश्वी जन्म को इस जन्म से क्यों चोट रहे हैं? गलती मेरी थी कि मैने आपको यह आइडिया दिया यह सोचकर कि आपकी समस्या का समधान हो जाएगा लेकिन आपने तुम मेरी नहीं समस्या खड़ी कर दी बस अब मैं इस घर में एक मिनट और नहीं रह सकती मैं आज ही अपने गर वापस जा रही हूं दौर अही तुम देख क्या रहो अगर वह सच में चले गई तो जाके रोको उसे तुम यहां से कहीन जा सकती हो मेरी बबी हो मेरी जिंदकी साइसे रहसे तुम तो तुम नहीं जा सकती तुम तो थुम लग ऐसे नहीं मानोगी मैं और धी पलिस को फोन करूँ ती क्तिश आने केख करन यो तुम जली जटेख रसने किया हो जल्दी buzzing जोड़, जल्दी करो, हाथ बादो इसके, जब तक ये शादी के लिए हाने कर देती है, इसी कमरे में सड़ती रहेगी, हाथ से इसका खाना पिना बंद कर दो, देखते हैं कब तक ये मना करती है, यार तीन दिन हो गया है, और तीन दिनों से उस लड़की ने कुछ खाया नहीं है, बड़ी इठीट है, ऐसे जित पैड़ी रही तो क्या करेंगे हम लोगे, हेलो, हेलो, मैं रोईट बोल रहा हूँ, दिविया रहा है, मैरी दिदी है, अच्छा, दिविया के भाई बोल रहा हूँ, जी, वो आपके ही कर में रहती है ना, IJPG, हाँ हाँ, वो यही रहती है, हमारे साथ, मैं इंटेंस एक्जाम देने के लिए आया था, आज वापसी का मेरा टिकट था, तो उनसे पहले उनसे मिलना था, उनका कॉल लग नहीं रहा है, वो ठीक है ना, क्या मेरी बात उनसे हो जाएगी, अब, वो, वो डॉक्तर के पास गई है, एक गंटे में आ जाएगी, जैसी आती है तो मैं, अच्छा, ठीक है, मैं एक गंटे में आता हूँ, ठीक है, ठीक है, ओके, एक गंटे में दिव्या का भाई उससे मिलने आ रहा है, अगर वो यहां आगया, तो उसे सारी स अच्छा ही पता चल जाएगी, कहीं वो पुलिस को ना बुला ले, हम फसना जाये कहीं, यार, कुछ सोचने दोगी मुझे, छुप करो, कुछ नहीं होगा, तुम रोईती हो ना, पांए, आओ अधा, वाँ अन्हुर, बढ़ तो, बढ़ करो, बढ़ को, बढ़ को, पत्तो, डोब को, बढ़ को, दिदियां के डोक्टर के अधाल, क्या हुआ है उन्हें, झाल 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 कुछ नहीं वो छोटा से एक एकसिडेंट हो गया था लेकिन में ठीक हूँ अच्छा हुआ अच्छा हुआ फ्रैक्चर नहीं गया था फोन भी तोट गया था इसके फोन नहीं लग रहा होगा पर हुआ कैसे एकसिडेंट अरे वो मैं रॉब साइट से चल जही थी तो एक कार ने ठक कर मार लिया एक मिनिट मैं घर पर फोन लगा के बता देता हूं घर वाले भी बहुत परिसान हो रहे है हां ममी कि एकड़ से चल बाले भी टोग उरे भी तो अच्छा ठीक है, मैं चलता हूँ, और ना मेरी ट्रेन शुट जाएगी. ठीक है, आराम से जाना. नास्ते. चाल, अब बैठ तो. ठीक है, बाए. तेख, अगर तुने तेरे भाई को कुछ भी बताने की कोशिश की, कि हम तुझे याँ पर कैसे रख रहे हैं, तो फिर मैं ये पिक्चर्स वाइरल कर दूँगी. कि पूरे समाज में तेरी बतनामी हो चाहेगी. और अगर तु इस बतनामी से बच्चना चाहती है, तो ठीक वैसे ही कर जैसा हम तुससे बोल रहे हैं. समझी? नहीं प्लीज आसा मत करना, प्लीज. प्लीज आसा मत करना. पेने पापा हाट के पेशेंट है. अगर उन्होंने ऐसी तस्वीरे देखने तो उन्हें आर्ड अटेका जाएगा प्लीज प्लीज आसा मत्रना प्लीज हाँ हाँ डिलीट कर देंगे लेकिन उस्ते पहले तुम अपने पैरे में पट्टी बांधो पट्टी देना मुझे और सुनो अपने भाई को कहना कि तुम्हारा एक्सिडेंट हुआ है और उसी में तुम्हारा फोन तूड़ गया समझी ये लो और कपड़े भी चेंज कर देना ये लो पट्टी और अपने भाई के सामने भी तफीक ऐसी रोना फना उसे हम पर शक हो जाएगा समझी समझ गई समझ गई गोड़ कर आपको ये फोटो खिचने वाला आइडिया पहले क्यों यह आए पेकार में हमने इतनी महनत की तेख अगर तूने इन से शादी नहीं की ना तो हम तेरी पिक्चर सारी वाइरल कर देंगे लेकिन आपने तो बोला था कि आप मेरे फोटोस जिलीट कर दोगे हाँ कहा था लेकिन शादी करने के बाद अपनी दीदी की इतनी सी वात नी मानेगी तू ठीक है मैं शादी के लिए तयार हूँ पर मेरी भी एक शर्त है कैसी शर्त में शादी तभी करोंगी जब दीदी को आप तलाग दोगे तलाग बै मैं क्यू दूंगी तलाग अगर शादी के बाद कौतम जी का मन में इसे बढ़ गया और उन्होंने मुझे छोड़ दिया तब तो मैं कहीं की नहीं रहूंगी ना हरे ऐसा कैसे हो सकता है यार तुम चुप रहो प्लीज मैं को सोच के बताता हूँ इस में सोचना क्या है? कि लड़की पागल है क्या? मैं आपसे इतना प्यार करती हूँ कि आपके शादी उसे करा रहे हूँ और यह कि मुझे आपसे तलाग लेने को बोर रही है अरे बाबा तु तलाक लेने में बुराई क्या है अरे मतलब देखो उसे मुझ पर भरोसा नहीं है लेकिन तुम्हे तो मुझ पर भरोसा है ना और तुम्हे थोड़ी छोड़ूँगा मैं देखो एक बार उससे शादी हो गई तो वो मुझ पर भरोसा भी करने लगी और फिर मैं तुमसे दुबारा शादी करनूगा देखो बड़ी मुश्किल से वो मानी है अगर कल को अपना फैसला बदल दी तो ठीक है आप कह रहे है तो मान चाहते है तो मैं कल ही वकिल से बात करके तलाग के पेपर से डी करवाता हूँ ठीक है ठीक है माई स्वीट वाइप ये लो हो गया हमारा तलाग देख लो अपनी आखों से सारे पेपर्स ठीक है पंडी जी से बात हो गई उन्होंने कल का मुरत निकाला है शादी कली मंदिर में होगी लेकिन मैं वाँ शादी में नहीं आ सकती हूँ नहीं तो पता नहीं लोग क्या सोचेंगे कि कैसी आउरते जो अपनी पती की शादी किसी और लड़की से करवा रही है इसलिए मैं घरी रुकूंगी और तुमारे सुआगराद की तेयारियां करूंगी इसा लग रहा है कि तुमने मेरा सपना सच कर दिया कितना खुशनसीब हूँ मैं कि मुझे तुम जैसी प्यार करने वाली पत्मी मिली मैंने तो सिर्फ अपना फर्स पूरा किया और आपकी खुशी में ही मेरी खुशी है खेर हज आप दोनों का दिन है आप अपनी सुआगरात मनाईए मैं चलती हूँ तुमने क्या जबर्दस्त एक्टिंग की है मान गया तुम्हारी एक्टिंग को बताओ इसे तो हटाओ फिर तो बताओ इंदरानी इतने दिनों से हमारे साथ रह रही है लेकिन तुमने ज़रा सा भी शक नहीं होने दिया कि हम लोग ए दूसरे को पहले से जानते हैं वाया मान गया और तुम्हे तो फिल्म राइटर होना चाहिए था इतनी अच्छी स्क्रेप लिग दी तुमने बड़े बड़े राइटर ना लिख पाए कब तक हम ऐसे चुप-चुप कर प्यार करेंगे कब तुम मुझे शादी करोगे देखो जब तक इंदरानी हमारे बीच में है हम शादी नहीं कर पाएंग तो तलाक ले रो और पीछा शुड़ाओ उससे वो बहुत प्यार करती है मुझे से इतनी आसानी से मेरा पीछा नहीं छोड़ेगी तुमारी बातों से तो यही लग रहा है कि वो मरते मर जाएगी पर इस जरब में तुमारा पीछा नहीं छोड़ेगी एक सेकंड एक सेकंड जनम से याद आया तुम्हें पास लाफ रिग्रेशन के बारे में पता है वो क्या होता है? मैंने इसके बारे में पढ़ाय की है यह एक ऐसी थेरेपी है जिसमें हम अपने पिछले जनम के घटनाओं के बारे में जान सकते हैं हम यह देख सकते हैं इस जनम में कॉन सा इन्सान हमारे पिछले जनम में भी था तो इस से हमारी प्राव्ब्लम्स का क्या लेना-देना लेना-देना है मेरे दिमाग में एक आइड्या रहा है उसके बाद सब कुछ मैंने तुम्हारे प्लाण के हिसाब से ही किया पहले पीजि बनकर तुम्हारे घर में आई फिर इंदराणी के दिमाग में पिछ्य जन्म वाला आइड्या डाला और उस तुम से बाद कि और तुम ने अपने पिछले जनम की जूटी कहानी गड़ी और कहा कि पिछले जनम में तुम्हारी पत्नी तुम्हारी था और दौक्ररश्षिवानी भी अमारे प्लान में शामिल थी और उसके वज़े से तुम कन्विंस भी हो गए फिर इंदरानी भी हमारे जहासे में आ गई और फिर मैंने भी वही कहानी दोराई उससे कहा यहां पिछले जनम के बिश्टे पर पती पत्नी है और जैसा कि तुम्हें अंदाजा था कि इंदरानी तुम्हारे साथ मिलकर उच पे शादी के लिए जोर डालेगी और हमारे प्लान के मताबिक उसके बाद मुझे कमरे में बंद करना और तलाग की शर्थ रखना सब तुम्हारे प्लान के अनुसारी हुआ एक बात तो माननी पड़ेगी इंदरानी है बहुत बड़ी मोर्ख ठीक वैसा ही उसने किया जैसा तुमने मुझे बताया था हमारे पिछले जन्म के जूट को सच मान बैटी वो भी बिना कोई भी शक किये छे साल से जेल रहा था मैं उसे अब इतना तो जानता ही हूं मैं उसे शादी तो हो गई बिना शक किये पर अब बाड़ी है प्लान बी की अब उसे मार कर अपने रास्ते से हटाना होगा तुम उसकी चिंदा मत करो उसको मारने के बाद कोई पूछेगा तो हम उसे डाइबोस के पेपर दिखा देंगे और कह देंगे कि डाइबोस लेकर के वो कहीं चलीगी इससे किसी को शक भी नहीं होगा और सबसे अच्छी बात यह है कि उसकी अपनी भावी भाईया सी भी नहीं बनती है तो कौन आएगा उससे पूछने के लिए देखो अभी हम लोग क्या करते हैं फटा फटा सुआगरात मनाते हैं और आधी रात को जब इंदरानी अपनी कहरी नींद में होगी तो हम उसका काम तमाम कर देंगे और रातो रात उसके लाश को ठिकाने लगा देंगे और कल से हम लोग अपनी नई जिंदगी की शुरुबात करेंगे हुआ हिए अ अगया थिछा न इसे में इतने रातों आ हाइ क्या का रहा हुआ झाला जो सुटिय कैसे मैं वही यह मां यह बात सो भूल तो इस्पेक्टर साब हम इसे मार नहीं रहे हैं। एक्चली यह ना मेरी पहली बीवी है, जिसे मैने तलाक लिया है। लेकिन यह है कि यहां से जाही नहीं रही है। यहां अगर के मेरी दूसरी बीवी को पता नहीं अनाप शनाप ओल रही है। तो बस हम लोग इसको यहां से भगा रहे थे। मान ही रहे थे, इस्पेक्टर साब। अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है ना, तो मैं आपको अभी अपने तलाक के पिपर्स दिखाता हूं, इस्पेक्टर साब। और कितना जूट बोलोगे तू? और कितना नीचे गिरोगे? इन सब को तुम्हारी असलियत पता है। क्योंकि मैंने ही पुलिस को कॉल कर गी यहां पे बुलाया था। क्योंकि मुझे तुम्हारे प्लांट B के बारे में पता चल गया है। तुमने क्या जवर्दस्ट एक्टिंग की है। मान गया तुम्हारी एक्टिंग को। इंदरानी इतने दिनों से हमारे साथ रह रही है। लेकिन तुमने ज़रा सा भी शक्नियों ने दिया कि हम लोगे दूसरे को पहले से जानते हैं। यह दे आपके एद्वांस पैसे। मैं शाम को अपना सारा सामान ले करती है। यह है मेरे पती गौतम सेंग। गौतम यह है दिव्या। है। यह पी डव्यूडी में ही है। इसका ओफिस आपके ओफिस के एकदम पास मैं। अहां मुझे भी लग रहा है कि मैंने इंको कहीं देखा है। मेरी मानों तो तुम भी गौतम से शादी के लिए हां बोल दो। चीके डीदी, जैसा आपके। मैं शादी के लिए तयार हूँ पर मेरी भी एक शर्त है। मैं शादी तभी करूँगी जब दीदी को आप तलाग दोगे। किलो, हो गया हमारा तलाख देख लो अपनी आखों से सारे पेपर्स। मेरे तो पहरो तले समीन खशक गई थी। लेकिन मैंने तुम दोनों की आवास पोन में रिकॉर्ड कर ली। और तफिर मैंने पुलिस को कॉल किया और यहां पर पुला ली। इंदराय में इतने दिनों से हमारे साथ रह रहे हैं लेकिन तुम ने जड़ा सा भी शक नहीं होने दिया कि हम लोग एक लूसरे को पहले से जानते हैं हलो, इंस्पेक्टर साह तुम बिल्कुल जिंदा मत करना हम तुमें कुछ नहीं होने देंगे अब तुम मेरी बात को और से सुना मैं तुमें कॉल करूंगा तुम फोन? कट मत करना घर का में डूर भी उपन टखना और उदोनों जैसे ही तुमें मानने की कोशिश करेंगे बस चिलाना और हम तुरंदी अंदर जाएंगे ठीक हैंज बैक्तर साम मैंने तुम पर अंधा विश्वास किया और बतले में तुमने क्या किया मेरे साथ? इतने महीनों से मुझे धोका देते आरे थे अबता और आज हास तो तुमने हदी कर दी आज तो तो मुझे जान से ही मारने वाले थे वो तो शुकर ए उपर वाले का जो सही वक्त पर मुझे तुम्हारी सच्चा ही पता चल गई और मैंने पुलिस को बुला लिया इंस्पेक्टर साम ले जाए इन दोनों को और डॉक्टर शिवानी का भी पता कीचि और उने गिरफतार कीचि ले जाए दोनों को झाल को